दोस्तों, अगर आप Post Office की Internet banking को इस्तेमाल करते हैं और किसी वजह से अपना Post office की Internet banking का लॉगिन और ट्रांजैक्शन password भूल चुके हैं तो आप बहुत ही इजीली उसको reset कर सकती हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस तरीके से कुछ ही मिनटों में अपना Post office के Internet banking के लॉगिन password या फिर ट्रांजैक्शन password को कैसे आप reset कर सकती हैं। तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और एंड तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों, इसे बताने के लिए मैं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ।
तो अपने Post office की Internet banking के password को reset करने के लिए सबसे पहले आपने ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पर e banking India post type कर देना है। तो जैसे ही आप e banking dot India post dot G O V dot in type करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का एक लिंक आ जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करके आपने इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप वेबसाइट के अंदर एंटर होंगे, आपके सामने एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि अगर आपको password भूल चुका है तो आपने अपने password को reset करना है। तो यहाँ पर नीचे आपको एक फॉरगेट password की ऑप्शन मिलेगी, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही हम फॉरगेट password के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने एक और पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन होगी मोड टू सेट password. यहाँ पर ऑनलाइन के ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक किया होगा और यहाँ पर राइट साइड के ऊपर आपको कंटिन्यू का एक बटन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपको आपकी डिटेल यहाँ पर एंटर करनी होगी। सबसे पहले आपने अपनी यूज़र आईडी, जो कि आपका Internet banking का यूज़र नेम है, उसको यहाँ पर एंटर कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपने वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पर एंटर कर देना है। तो यहाँ पर मैं अपना Internet banking की आईडी को एंटर कर लेता हूँ। तो अपनी आईडी और यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर करने के बाद आपने यहाँ पर राइट साइड पर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपको अपना password reset करने के लिए दो ऑप्शन मिल रही हैं। सबसे पहली ऑप्शन ये है कि जब आपने अपनी Internet banking की आईडी बनाई थी तो उस टाइम पर जो आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन बताया था, आप उसकी मदद से भी अपना password reset कर सकते हैं और आप चाहें तो अपना अकाउंट नंबर और अपनी डेट ऑफ बर्थ की मदद से भी अपना जो password है उसको reset कर सकती हैं। तो अगर आपको अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन भी भूल चुका है तो आप अपना जो अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपने यहाँ पर राइट साइड के ऊपर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपने सबसे पहले अपनी जो अकाउंट आईडी यहाँ पर एंटर कर देनी है और उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देना है और उसके बाद आपने यहाँ पर राइट साइड पर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं अपनी डिटेल यहाँ पर एंटर कर लेता हूँ। तो चलिए अब हम यहाँ पर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देते हैं।
इसके बाद वेबसाइट के द्वारा एक वन टाइम password जनरेट किया जाएगा जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर सेंड किया जाएगा। तो आपने उस वन टाइम password को यहाँ पर एंटर कर लेना है और वन टाइम password एंटर करने के बाद आपने यहाँ पर राइट साइड पर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो चुका है जहां से हम अपना Internet banking का password Reset कर सकते हैं। यहां पर हमें दोनों ही password यानी कि लॉगिन password और ट्रांजैक्शन password दोनों ही reset करने की ऑप्शन मिल जाती है। तो यहाँ पर हमें कुछ एक इंस्ट्रक्शन दी गई है कि अगर आप password रखना चाहते हैं तो आप किस तरीके का password रख सकते हैं। तो आप जो भी password रखना चाहते हैं उसको यहाँ पर एंटर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम अपना password जो है वो उसको reset कर लेते हैं। तो password Reset करने के लिए सबसे पहले आप जिस भी password को reset करना चाहते हैं, Internet banking का लॉगिन password या फिर ट्रांजैक्शन password, उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर दोनों को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। सबसे ऊपर वाले बॉक्स में आपने जो अपना जो नया password है उसको टाइप कर देना है और दूसरे बॉक्स में आपने उसी password को रीटाइप कर देना है। तो चलिए मैं अपना जो password है उसको एंटर कर लेता हूँ। उसके बाद हमने यहाँ पर राइट साइड पर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें एक मैसेज मिल गया है। इस मैसेज में लिखा है कि हमारा जो Internet banking का लॉगिन और ट्रांजैक्शन password है वो अपडेट कर दिया गया है। तो इस तरीके से आप अपना जो password है उसको reset कर सकते हैं।
मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। इस वीडियो से आपको कोई नई इन्फॉर्मेशन मिली होगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो जल्द मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।